भारत का किंखोब्रा जो की खतरनाक तैनात रहने वाला इसकी पैजान देख सकते हो आप यही है भारत का सबसे खतरनाक और डेंजर्स किंख यह देख सकते हो गाइस कि यही है हो फिसे हो आप यही हो हैजि भाल यही है झोगल फंक है बदाफ ऑ हाग कि अ फ़्वार मेश का vidéo इस लिए भी था लेड़ा है अबूर कुछ गया और अब और कि अब आधान चाहे इस दॉटिंच वागार और यहां पर हम सभी सापों को छोड़ेगे आप बन रहें वीडियो में आते हैं आप देख सकते हैं हमारे पास चाहर थाप है एक इंडियन कामन करेट जो की भारत का सबसे जहरीला और एक छोटा रेट इस्तिक का बेबी जो की नोन मिनमस बीना जहरवाला एक धामन बड़ा इसके अंदर है और इंडियन किंग कोब्रा यह देख सकते हैं आप काफी लंबा और इसको भी हम यही पर जंगल में छोड़ेगे आप बने रहें वीडियो में सबसे पहले हम चोटा धामन को डेबी को करते हैं जंगल में आजाद यह देख सकते हैं यह प्रियावन में रिल कि यह देख सकते हो गाइस यह रैट इसनेक जो कि चुए खाता है और चुगों के चक्कर से अपने घर के अंदर घुश जाता है चले गाइस को भी हम छोड़ देते हैं जंगल में यह देख सकते हैं आप और वाइस अब है इंडियन कामन क्रेट जो कि भारत का सबसे जहरीला अब यह देख सकते हैं आप भारत का सबसे जहरीला इंडियन कामन क्रेट जो की रात में बाइट करने वाला और इसको हम करते हैं जंगल में आजाद यह देख सकते हो आप इसको करते हैं जंगल में आजाद यही है भारत का किंग कोब्रा जो कि खतरनाक तैनात रहने इसको कहा जाता है नागो का राज महारा नाग राज यही है इंडियन किंग कोब्रा इसकी पैचान देख सकते हो आप यही है भारत का सबसे खतरनाक और डेंजर्स किंग कोब्रा जो की जुद्ध देख सकते हैं नागो का राजा राज में रख गाशा यहीं से खतरनाक राज आप यहीं आप यहीं आप यहीं जो कि आज पहली बार हम देख सकते हैं काफी डेंजर्स और करमक और लगबग आठ से नुव फिटका आप देख सकते हैं कि यह है किंग कोब्रा कि नागो पर आजा नाग राजो कि यह देख सकते हो आप आप है कि यह इसको हम करते हैं जंगल में आजाद कि लगबग चार ते प्माच चीलों का है यह कि अग्याद कि अग्याद कि अग्याद आप देख सकते हो और यह अपने परियावन में दिली जो रहा है आप देख सकते हो यह अपने परियावन में दिली जो रहा है हाँ तो गाइस आपने देखा हमारा बड़ा किंक कोप्रा हमने जंगल में आजाद कर दिया है तो गाइस चैनल सब्सक्राइब और वीडियो लाइक कमेंट जरूर करें हाँ तो गाइस यह हमारे मैनत का फल है तो गाइस अगर आपके घर में या कहीं पे भी साप निकले आप हमें कोल कर सकते हो तो गाइस ठीक है मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार